Negligence आइए नेग्लिजेंशिया टर्म से, जो कि एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है डिसरिगार्ड, मतलब अपनी ड्यूटी डिसरिगार्ड कर देना। ये तीन तरीके से हो सकती है। नॉन फीजेंस, जो काम करना आपकी ड्यूटी था वो आपने करा नहीं, कोई आदमी डूब रहा है पानी में, आपने बचाया नहीं, और आप लाइफ गार्ड हो। अब लाइफ गार्ड की ड्यूटी होती है बचाना, उसने अपनी ड्यूटी नहीं की, तो ये नॉन फीजेंस होगा। लेकिन मान लो कोई नदी में आदमी डूब रहा है और आप रोड से जा रहे हो और आपने उसको नहीं बचाया, ठीक है, तो उधर आपकी गलती नहीं होगी क्योंकि आपकी ड्यूटी नहीं है अनजान लोगों को नदी में से बचा के लाने की। तो नॉन फीजेंस हुआ not doing act which you had to do. इसी तरह सेकंड हुआ मिसफीजेंस। मिसफीजेंस का मतलब है डूइंग एक्ट रॉन्गली, मतलब आपने कुछ करा वो आपने गलत तरीके से करा, ठीक है। इधर नॉन फीजेंस में तो आपने करा ही नहीं काम जो आपको करना था, इधर आपने काम तो करा लेकिन अच्छे से नहीं करा। जैसे आप सर्जन हो, सर्जरी कर रहे हो, पेट की सर्जरी करी लेकिन कैंची अंदर छोड़ दी, तो वो मिसफीजेंस हुआ। ऐसे ही तीसरी कैटेगरी है मैलफीजेंस। मैलफीजेंस मतलब काम ही गलत करा, जैसे ट्रेसपास, आप सही ट्रेसपास नहीं कर सकते, ठीक है, राइटफुली आप ट्रेसपास नहीं कर सकते, रॉन्गफुली ही ट्रेसपास होगा। तो ये तीन तरह की negligence होती हैं। अब अपन थोड़ी ज्ञानबाजी पढ़ेंगे। पहली चीज है negligence as state of mind और दूसरी चीज है negligence as a type of conduct. Negligence as state of mind का मतलब ये हुआ कि जो negligence है वो कोई दूसरा गलत काम करते हुए आपने negligence करा, समझ रहे हो, मतलब आपने ट्रेसपास करते हुए negligence करा, या आपने न्यूसेंस करते हुए negligence करा, या आपने डिफॉर्मेशन कर दिया किसी का नेग्लिजेंटली, ठीक है, कोई दूसरा गलत काम कर रहे हो, वो आपका दूसरा काम आपने नेग्लिजेंटली करा इसलिए वो गलत हो गया, वो पहले से ही गलत था, ठीक है, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा होना चाहिए, डिफॉर्मेशन होना चाहिए, सिर्फ अपने आप में negligence कुछ नहीं होता। ये ये वाला स्कूल ऑफ थॉट बोलता है, जिसके प्रपोनेंट्स हैं ऑस्टिन, सैलमंड और विनफील्ड। इनके हिसाब से negligence अपने आप में रॉन्ग नहीं होता है, negligence कोई दूसरी चीज़ को रॉन्ग बनाता है, दूसरी एक्ट को रॉन्ग बनाता है। दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है negligence as a type of conduct. इसका ये कहना है कि negligence अपने आप में एक टॉर्ट है, ये ऑब्जेक्टिव मीनिंग ऑफ negligence देता है, मतलब कि आप negligence को एक स्पेसिफिक टॉर्ट मानो, ऐसा नहीं कि डिफॉर्मेशन, डिफॉर्मेशन इसलिए हुआ क्योंकि नेग्लिजेंटली कर दिया तो negligence एक एलिमेंट है डिफॉर्मेशन में कुछ केसेस में, ऐसा नहीं, negligence अपने आप में एक ऑफेंस है, समझ रहे हो। आपने कोई गलती करी, वो गलती ही अपने आप में क्राइम हो, समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूँ। Negligence इधर टॉर्ट अपने आप में है, इधर किसी और टॉर्ट का एक एलिमेंट है। तो ये जो बात है ना पूरी negligence as a type of conduct, अभी अपन यही वाला मानते हैं, ये आउटडेटेड हो गया। और ये आउटडेटेड किसने करा? ये आउटडेटेड करा डोनागो वर्सेस स्टीवेंसन ने। सबसे landmark case, super landmark case Donoghue versus Stevenson में आप ये फोटो देखो, ये फोटो से आपको क्या दिख रहा है? ये प्राणी होता है स्नेल, ठीक है। तो ये प्राणी जो है ये बियर की बोतल में था।
तो बियर की बोतल में था तो पूरा इशू ये उठा कि ये जो बियर की बोतल थी ये एक लड़की ने खरीदी और इसने ये बियर शॉपकीपर से खरीदी, ठीक है। शॉपकीपर ने इसको ये बियर की बोतल दी, ये तो फ्लास्क जैसा हो गया, ये अब हो गई बियर की बोतल, ये इसने इसको दी और इस लड़की ने अपनी ये बोतल अपनी दोस्त को दे दी पीने के लिए। अब इसने पी और इस बोतल में से निकला स्नेल। तो अब इशू ये उठा कि ये किस पे केस करे, ये इस दुकान वाले पे केस कैसे कर सकती है, क्योंकि इन दोनों का तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट तो इन दोनों का हुआ है, अपनी दोस्त पे तो ये केस कर नहीं देगी, दोस्त की कोई गलती नहीं है। और तीसरी सिचुएशन है कि ये डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर पे केस करे, ठीक है, जिसने बियर बनाई। तो ये पूरा इशू था। तो इस इशू में ये दिक्कत थी कि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो इस बंदे की इसके अगेंस्ट कोई ड्यूटी नहीं है, इसने बियर पी नहीं, इसको नुकसान डैमेज हुआ नहीं, तो ये केस कर नहीं सकती, तो पूरा घौच-पौच हो गया। तो इस केस में जो मेन बात हुई है वो ये हुई है कि negligence, जो अपन ने पहले बात बोली थी, ठीक है, तो केस की पूरी स्टोरी हो गई। जो अपन ने पहले बात बोली थी कि negligence अपने आप में एक टॉर्ट है, ये इस केस ने कंफर्म कर दिया कि हाँ भाई ये अपने आप में एक टॉर्ट है और इसके लिए सिविल एक्शन आप ले सकते हो किसी और के अगेंस्ट अगर आपको इंजरी हुई है तो। तो इंजरी तो हुई है, ठीक है, अब वो किसी के अगेंस्ट, किसके अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा, ये मेन डिस्प्यूट था। तो अपना जो पॉइंट नंबर वन है कि negligence अपने आप में टॉर्ट है, वो तो पहले ही क्लियर कर दिया इस केस ने, ठीक है। दूसरा जो पॉइंट क्लियर किया इस केस ने वो ड्यूटी ऑफ केयर का क्लियर किया और लॉर्ड एटकिन ने दिया neighbour principle. Duty of care के बारे में इन्होंने बोला कि मैन्युफैक्चरर जिसको सामान बेचता है डायरेक्ट सिर्फ उसी के अगेंस्ट लाइबिलिटी नहीं होती मैन्युफैक्चरर की, जो एंड कंज्यूमर है ना, लास्ट में जिसके पास सामान जाता है, उसको भी कोई अगर दिक्कत होती है, उसको भी अगर कोई इंजरी होती है तो भी आप लायबल होगे। और ये जो प्रिंसिपल 1932 में दिया, ये बेसिस बना कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉज का, तो इसलिए बहुत रेलेवेंट केस है। Negligence को अपने आप में एक टॉर्ट बनाए तो एक छोटी सी बात है, उसके बाद बड़ी बात ये है, उससे बड़ी बात है लॉर्ड एटकिन ने इसमें दिया, लॉर्ड एटकिन जिनने जजमेंट सुना है, लॉर्ड एटकिन ने दिया नेबर प्रिंसिपल। नेबर प्रिंसिपल के थ्रू इन्होंने एक्सटेंड कर दी लाइबिलिटीज tort of negligence की, जो इमीडिएट पार्टी है उससे बहुत ज़्यादा। जैसे मैंने बताया ना, कॉन्ट्रैक्ट तो उसकी दोस्त का हुआ है दुकान वाले से, तो उसकी दोस्त और दुकान वाले के कॉन्ट्रैक्ट में थर्ड पार्टी ये कैसे केस करेगी? तो इन्होंने बोला कि नहीं, ऐसा नहीं होता, जो भी लोग अफेक्ट होंगे ना नेग्लिजेंट एक्ट से, जो भी आप रीजनेबली फोर्स ही कर सकते हो, आप रीजनेबली फोर्स ही कर सकते हो ना कि कोई बंदा बियर खरीदेगा और वो अपने दोस्त को पिलाएगा, तो वो दोस्त की जिम्मेदारी भी आपको लेनी पड़ेगी। यह है नेबर प्रिंसिपल, मतलब जहाँ तक रीजनेबली फोर्सी किया जा सकता है लाइबिलिटी को, वहाँ तक आपको फोर्सी करना है और वहाँ तक आप लाइबल होगे। तो ये बहुत ही landmark case Donoghue versus Stevenson negligence का।
अब बात करते हैं essentials of negligence की। तीन मेजर असेंशियल हैं। सबसे पहली बात तो ड्यूटी ऑफ केयर होनी चाहिए टुवर्ड्स प्लेंटिफ। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई नदी में रैंडम आदमी डूब रहा है, आपकी ड्यूटी ऑफ केयर नहीं है उसके अगेंस्ट, ठीक है, तो उधर आप उसको नहीं बचाते तो आप नेग्लिजेंट नहीं हो। दूसरी, वो ड्यूटी ब्रीच होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपकी जो ड्यूटी आपने फुलफिल करी उसके बाद भी डैमेज हो गया तो आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अगर आप अपनी ड्यूटी फुलफिल नहीं करो, ब्रीच करो ड्यूटी का, मिसफीजेंस, मैलफीजेंस, नॉन फीजेंस करो तो ही आप लायबल हो गए। और तीसरा, डैमेज होना चाहिए, कुछ इंजरी होनी चाहिए, समझ रहे हो। प्लेंटिफ को कोई नुकसान ही नहीं होगा तो फिर क्या काय का डैमेजेस, कुछ नुकसान भी होना चाहिए ब्रीच ऑफ ड्यूटी से, समझ गए। तो ये तीन असेंशियल को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। Essential number one, duty of care plaintiff के लिए होना चाहिए, समझ रहे हो आप। जो जिसने केस करा है ना उसके लिए ड्यूटी ऑफ केयर आपका कुछ होना चाहिए जो आपने ब्रीच करा। यहाँ ब्रीच की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ तो बस presence of duty of care की बात कर रहे हैं। तो कैसे डिटरमाइन करेंगे कि ड्यूटी ऑफ केयर है कि नहीं है किसी पर्टिकुलर इंसान के अगेंस्ट? तो सबसे पहली बात तो रीजनेबिलिटी। टॉर्ट में देखो सब कुछ रीजनेबिलिटी से चलता है। एक नॉर्मल बुद्धि का इंसान जो रीजनेबली फोर्सी कर सकता है वो रीजनेबली माना जाता है कि हाँ भाई इतना ठीक है एक नॉर्मल इंसान कि हाँ भाई अब वो कितना कर सकता है, वो कितना रीजनेबल क्या होता है वो तो देखो केस टू केस डिपेंड करेगा, कॉमन सेंस से निकालेंगे अपन। तो इसके लिए केस देखते हैं। Duty of care reasonable nature की होनी चाहिए। इसका केस है Bolton versus Stone. Bolton versus Stone के केस में क्या हुआ था, रोड पे एक आदमी जा रहा था, क्रिकेट स्टेडियम में क्रिकेट खेल रहे थे और रोड पे एक आदमी जा रहा था। एक बंदे ने छक्का मारा, खतरनाक लंबा छक्का, क्रिस गेल वाला छक्का, और वो बॉल जाके उस एक आदमी के रोड पे लग गई। अब देखो कोर्ट्स ने जब फैक्ट फाइंडिंग करी तो उनको पता पड़ा कि लास्ट तीस साल में, तीस साल से जो मैच खेल रहे हैं उस फील्ड पे, टोटल बॉल हाईवे तक छक्का मारने के बाद छः बार गई है। तीस साल में छः बार बहुत कम होता है। पाँच साल में कभी एक बार बॉल जा रही है और वो पाँच साल में एक बार जाने वाली बॉल भी किसी को लग जाएगी, ऐसा कभी हुआ नहीं। वो जो छः बार बॉल गई है आज तक किसी को नहीं लगी। अब बहुत ही देखो rarest of the rare chance है कि पाँच साल में एक बार बॉल जा रही है और वो बॉल जहाँ गिर रही है वहाँ कोई आदमी जा रहा ही होगा। और बहुत पुरानी बात है 1951 की, ऐसा भी नहीं कि बहुत भीड़ भीड़ होती थी तब, थोड़ा डेंसिटी कम ही थी, तो रीजनेबली फोर्स ही नहीं कर सकते। तो इधर स्टेडियम वालों की उस आदमी के अगेंस्ट कोई जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि वो नेग्लिजेंट नहीं थे, वो रीजनेबली फोर्स ही नहीं कर सकते। पाँच साल में कभी एक बार बॉल बाहर जाती है, वो किसी को लग नहीं जाए तो वो नेट नहीं लगाएंगे बड़े बड़े स्टेडियम के चारों तरफ, समझ रहे हो। तो यहाँ पे कोई ड्यूटी ऑफ केयर नहीं थी प्लेंटिफ के अगेंस्ट। दूसरी बात, ड्यूटी ऑफ केयर होती है लेकिन वो प्लेंटिफ के तरफ हो, समझ रहे हो, मतलब प्लेंटिफ के लिए हो वो ड्यूटी ऑफ केयर। तो एक तो अपन ने डोनोगो वर्सेस स्टीवेंसन में देख ही लिया, एक केस तो ये हो गया कि ड्यूटी ऑफ केयर उन्होंने इंक्रीज कर दिया, एक्सटेंड कर दिया लाइबिलिटी नेबर प्रिंसिपल के साथ लॉर्ड एटकिन ने। तो एंड कंज्यूमर जो भी हैं, जो भी आप रीजनेबली फोर्सी कर सकते हो, आपके प्रोडक्ट यूज़ करेंगे जिनसे इंजरी हो सकती है, वो सबके अगेंस्ट ड्यूटी ऑफ केयर है। दूसरा केस है बॉर्नहिल वर्सेस यंग। अब इस केस में क्या हुआ, मोटरसाइकिल एक्सीडेंट एक हुआ और जो बंदे का एक्सीडेंट हुआ वो मर गया, ठीक है। अब वहाँ पे ब्लड पड़ा था पूरा, उसके मरने के बाद उसकी बॉडी वॉडी ले गए, सब कर गए। उसके बाद एक औरत ने आके वहाँ ब्लड देख लिया उसका, और वो ब्लड देख के उसके आठ महीने की प्रेग्नेंट थी वो, और उसका बच्चा स्टिल बॉर्न निकल गया, नर्वस शॉक हो गया उसको। और उसने जाके क्लेम करा, जो बंदा मर गया ना, मतलब यार बहुत ही ज़्यादा चीप चीप ऐस हरकत है ये कि आप एक आदमी जो एक्सीडेंट में मर गया उसका खून देख के आपको कुछ हो गया और उसके लिए आपने उसके घर वालों पे केस कर दिया कि मुझे कंपनसेशन दो। मतलब ये फॉरेन में ही होता है भाई, इंडिया में तो मैंने नहीं सुना ऐसा होगा तो जज और भगा देगा कि ये क्या है ये। तो उसने केस करा रिप्रेजेंटेटिव, मतलब जो बंदा मर गया था ना उसके रिप्रेजेंटेटिव को कि आप मेरे को कंपनसेशन दो, उस एक्सीडेंट के खून की वजह से मेरे को नर्वस शॉक हुआ है और उसकी वजह से मेरा स्टिल बॉर्न बच्चा हुआ है, ठीक है। नर्वस शॉक का ये केस है, एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं नर्वस शॉक का कौन सा केस है, तो बॉर्नहिल वर्सेस यंग है। तो कोर्ट ने बोल दिया कि देखो जो मरा था ना उसकी कोई ड्यूटी ऑफ केयर नहीं थी कि उसका खून देख के किसी को नर्वस शॉक नहीं हो, तो अपना रास्ता ना वो और भगा दिया, ठीक है। कोई कंपनसेशन कोई डैमेज वैमेज नहीं दिया, क्योंकि वो रीजनेबल सी बात है यार, ये कितना अजीब सा केस है, बहुत फेमस केस है, ऐसे कौन करता है। तो ये हो गया essential number one, duty of care plaintiff की तरफ होनी चाहिए और एक रीजनेबल नेचर की होनी चाहिए। असेंशियल नंबर टू है वो ड्यूटी ब्रीच होनी चाहिए। अब इसमें फिर वही बात, Defendant is not liable to take care of exceptional circumstances. Defendant would be liable only for the consequences which can be reasonably foreseen by an ordinarily prudent man. जो एक रीजनेबली फोरसी कर सकता है एक साधारण बुद्धि का आदमी या औरत। जेंडर इक्वालिटी का ज़माना है भाई, आदमी आदमी क्या है। अब इसका परफेक्ट केस है Blyth versus Birmingham water works company, 1856 का केस है, बहुत पुराना केस है। तो इस केस में क्या हुआ, पाइपलाइन थी और वो पाइपलाइन फट गई, ठीक है, और डैमेज हो गया, फ्लड आ गया, प्लेंटिफ के घर पे सारा पानी पानी हो गया, ठीक है। अब पानी पानी क्यों हो गया, पाइपलाइन क्यों फटी, तो इनमें ये बिर्मिंघम वाटर वर्क्स पे केस करा ब्लाइथ ने कि भाई मेरे पूरे घर में पानी पानी भर गया, तुमने पाइपलाइन का रिपेयर ढंग से नहीं किया। तो कोर्ट ने जब फाइंड आउट किया कि जब ये पाइपलाइन फटी थी तो भयंकर, मतलब भयंकर मतलब एक्सेप्शनल देखी ही नहीं किसी ने, इतनी सर्दी पड़ी थी। तो उतनी सर्दी की वजह से बहुत सीवियर फ्रॉस्ट हुई और उसकी वजह से पाइप फट गया। तो अब ये एकदम सुपर एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस है, रिकॉर्ड तोड़ सर्दी पड़ गई। अब इसके लिए बिर्मिंघम वाटर वर्क्स कंपनी की ब्रीच ऑफ ड्यूटी नहीं मानी जाएगी क्योंकि ये एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेज है, इसका ध्यान रखना इनकी ड्यूटी में नहीं आता। इनकी जितनी ड्यूटी थी उतना उन्होंने रिपेयर कर दिया, तो इसमें बिर्मिंघम वाटर वर्क्स कंपनी को लायबल नहीं ठहराया गया। थर्ड एसेंशियल है कॉन्सिक्वेंशियल हार्म टू प्लेंटिफ। अब देखो जो बंदा था डिफेंडेंट अपना, ठीक है, उसकी ड्यूटी ऑफ केयर भी थी प्लेंटिफ के लिए, ठीक है, और उसने ब्रीच भी करी ड्यूटी। लेकिन अगर प्लेंटिफ को नुकसान ही नहीं हुआ है तो फिर कैसे होगा?
अगर प्लेंटिफ को नुकसान नहीं हुआ है तो तो नहीं होगा ना, तो फिर काई का आप डैमेज मांगना है वो कोर्ट में। तो ये भी एक असेंशियल इंग्रेडिएंट है कि कुछ हार्म होना चाहिए, कुछ इंजरी होनी चाहिए। वो इंजरी कुछ भी हो सकती है, बॉडीली हार्म हो सकता है, रेपुटेशन को हार्म हो सकता है, प्रॉपर्टी का हार्म हो सकता है, फाइनेंशियल लॉस हो सकता है, किसी तरह का मेंटल हार्म हो सकता है। लेकिन प्लेंटिफ को दिखाना पड़ेगा कि जो दूसरी पार्टी की ब्रीच ऑफ ड्यूटी है वो एक्चुअल कॉज भी था और प्रॉक्सिमेट कॉज भी था जो उसको हार्म हुआ है उसका। अब ये एक्चुअल कॉज और प्रॉक्सिमेट कॉज क्या होता है? कॉज इन फैक्ट होता है actual cause. Cause in fact मतलब जो सामने वाली पार्टी ने हरकत करी, सामने वाली पार्टी ने ए हरकत करी, उसकी वजह से इंजरी हुई, तो वो एक्चुअल कॉज है, ठीक है, कॉज इन फैक्ट है। दूसरी बात प्रॉक्सिमेट कॉज। प्रॉक्सिमेट कॉज ऐसा कि मान लो कि किसी बंदे ने हरकत करी ए, उसकी वजह से हुआ डी, उसकी वजह से कुछ हुआ एम, उसकी वजह से हुआ जेड, उसकी वजह से कुछ हुआ, और फाइनली कुछ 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 ऐसे हो हुआ के और इंजरी हो गई। अब भाई कोई नॉर्मल आदमी ये कुछ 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 सब कुछ थोड़ा कंसिडर करेगा। अभी वो बोलते हैं ना कि एक बटरफ्लाई कहीं पे एक बार पंख मारती है और उस पंख की हवा से कहीं तूफान आ जाता है कि जुड़ जुड़ा के, अब वो सब ठीक है भाई, हो सकता है कि घूम फिर के बहुत हो गया होगा, लेकिन वही रीजनेबल फोर्सी वाली बात आ गई कि मैं एक हरकत करता हूँ और उसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज होके कहीं भूकंप आ जाता है तो मैंने थोड़ा भूकंप लाया हूँ, ठीक है। तो ये दोनों बात हो गई कि सबसे पहली बात तो उसकी हरकत से इंजरी होनी चाहिए, ठीक है, और दूसरी कि उस हरकत का थोड़ा आसपास का रिलेशन होना चाहिए, समझ रहे हो, ऐसा नहीं कि कुछ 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 होके हो गया। अब कॉन्सिक्वेंशियल हार्म है कि नहीं, ये कॉज इन फैक्ट और प्रॉक्सिमेट कॉज है कि नहीं, इसके लिए दो टेस्ट होते हैं, एक होता है बट फॉर टेस्ट और एक होता है substantial factor test. But for test का मतलब है कि अगर क्या वो एक्ट नहीं हुई होती तो क्या उसको हार्म होता, और सब्सटैंशियल फैक्टर टेस्ट है कि मान लो बहुत सारे लोगों ने कुछ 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 एक्ट करी तो जिस बंदे पे केस हुआ है उसका कितना कंट्रीब्यूशन था, कितना सब्सटैंशियल फैक्टर था उसका एक्ट जिसकी वजह से हार्म कॉज हुआ है। अब ये पूरा कॉन्सेप्ट है ना समझने के लिए आप मस्त केस देखो, बहुत ही बढ़िया केस है, Palsgrave versus Long Island Railroad Company. मतलब इतना कोई मस्त नहीं है लेकिन कॉन्सेप्ट अच्छे समझाया हुआ है, मतलब क्लियर हो जाएगा सब। अब इसमें मान लो ये ट्रेन थी, मान के लो मतलब थी ट्रेन, तो ये ट्रेन थी है ना, अब ये जुड़ी हुई है ट्रेन बीच में, और इस ट्रेन में यहाँ पे एकदम एंड में एक बंदा खड़ा है, ठीक है, और ये बंदा गिर रहा था बाहर, तो एक गार्ड था, उस गार्ड ने सोचा कि ये गिर रहा है, मैं इसको अंदर धक्का दे देता हूँ। तो इसने इसको अंदर धक्का दिया तो इसके हाथ में एक पैकेट था, उस पैकेट में फायर क्रैकर थे, वो फायर क्रैकर गिर गए, फट गए। फटने के बाद वो फायर क्रैकर उड़ते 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 गए और यहाँ पे एक आदमी खड़ा था तीस फुट दूर, उसको जाके लग गए और वो हो गया इंजर। अब इधर कोर्ट ने बोला कि देखो जो कॉज इन फैक्ट वाली बात है ना कि भाई एक्चुअल कॉज था कि नहीं, जो इस बंदे की हरकत है उसका एक्चुअल कॉज इसकी, इसको जो हार्म हुआ वो था कि नहीं था, ऑब्वियसली था, इसने धक्का दिया, डायरेक्ट जाके पटाखा लगा, तो बट फॉर टेस्ट वाला तो टेस्ट हो रहा है कि अगर ये ये इसको धक्का नहीं देता तो ये यहाँ पे इंजर नहीं होता। लेकिन क्या वो प्रॉक्सिमेट कॉज है?
मतलब क्या ये एंटिसिपेट कर सकता है कि मैं मदद करने के लिए धक्का दे रहा हूँ उसको अंदर, वो गिर जाएगा, उसके हाथ में जो डब्बा होगा, डब्बे के अंदर पटाखे होंगे, पटाखे फट जाएंगे और वो पटाखे तीस फुट उड़ के जाके किसी आदमी को इंजर कर देंगे। तो कोर्ट ने बोला कि ये जो आदमी जिसको धक्का दिया ना, ये केस कर सकता है अगर चाहे तो, लेकिन ये वाला जो बंदा जिसने केस किया है ना, पैल्सग्रेव ने, अब पैल्सग्रेव ने Long Island rail road company को केस किया, याद रखना कंफ्यूज मत हो जाना क्योंकि ये रेलवे का गार्ड था तो कंपनी को केस करेगा ना, तो ये बंदा इस पे केस नहीं कर सकता क्योंकि प्रॉक्सिमेट कॉज वाला जो कंडीशन है वो इसमें फुलफिल नहीं हो रही है। समझ गए पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट। तो ये हुए तीन असेंशियल negligence के। इसके बाद एक और negligence में टॉपिक है, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो है res ipsa loquitur. Res ipsa loquitur का मतलब है, लैटिन टर्म है, इसका मतलब है the thing speaks for itself. ये एक लीगल थ्योरी है जहाँ पे जो फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस है ना, वही बता देते हैं कि किसकी गलती होगी। ठीक है, नॉर्मली क्या होता है, कोर्ट में आप जाते हो तो अपने जो सिविल एक्शन होता है ना, या क्रिमिनल भी होता है कुछ एक्सेप्शंस छोड़ के, तो सिविल एक्शन में मान लो ये प्लेंटिफ है, इसने इसके अगेंस्ट केस करा, ठीक है, तो इस बंदे की जिम्मेदारी है कि ये प्रूव करे कि इसकी गलती थी। ठीक है, ये नहीं प्रूव करेगा कि मेरी गलती नहीं थी, लेकिन Res Ipsa loquitur के केस में बर्डन ऑफ प्रूफ इसके ऊपर आ जाता है। अब इसको प्रूव करना है कोर्ट में कि भाई मेरी गलती नहीं थी, क्योंकि मतलब जो सर्कमस्टांसेस और फैक्ट्स हैं केस के, उससे एकदम साफ दिख रहा है कि भाई तेरी ही गलती थी, तो अगर अब तेरी नहीं थी तो तू बता क्यों नहीं थी। ये पूरा कॉन्सेप्ट है Res Ipsa loquitur का। इसका रेलेवेंट केस है बायन वर्सेस बोर्डल। अब इस केस में क्या हुआ था, बंदा जा रहा था मस्त रोड पे अपना कि हाँ टू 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 सिटी बजाता हुआ जा रहा था वो, और ऊपर वेयर हाउस में से किसी के एक बैरल गिरा, ठीक है, वो बैरल गिरा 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 गिरा, ये बंदा यहाँ पे पहुँच गया था और इसके लग गया, ठीक है। अब ये ड्राइंग व्राइंग ख़राब है मेरी, लेकिन देख लो, ठीक है, इसके लग गया और ये इंजर हो गया। तो अब इधर एकदम साफ साफ दिख रहा है ना भाई, वेयर हाउस में से बैरल आके इसको लगा है, तो वेयर हाउस वालों की ही गलती होगी। अब वेयर हाउस वालों की गलती नहीं है तो वो प्रूव करें गलती कैसे नहीं है, ये कैसे प्रूव करेगा कि उनकी गलती थी? ये तो रोड पे जा रहा था, बैरल आके गिरा तो भाई तुम्हारे वेयर हाउस से गिरा तो तुम्हारी गलती होगी ना। मेरे घर पे से अगर बहुत बड़ा पत्थर आके रोड पे गिरे और किसी का सर फूट जाए तो भाई वो तो यही बोलेगा ना कि भाई तेरे घर से गिरा, तू बता भाई, नहीं तूने नहीं गिराया तो किसने गिराया, क्या हुआ, तू एक्सप्लेनेशन दे। तीन कंडीशन है Res Ipsa loquitur की, अगर वो तीनों कंडीशन फुलफिल कर दी तो बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट हो जाता है दूसरी पार्टी पे। सबसे पहली तो है जो डिफेंडेंट है वो एक्सक्लूसिव कंट्रोल में होना चाहिए सिचुएशन के, जिसकी वजह से इंजरी हुई। यहाँ पे जैसे वेयर हाउस है तो वेयर हाउस का मालिक के पास एक्सक्लूसिव कंट्रोल होना चाहिए पूरे अपने वेयर हाउस का। दूसरा, जो इंजरी हुई वो ऑर्डिनरीली नहीं होनी चाहिए, डिफेंडेंट की फॉल्ट के बिना नहीं होनी चाहिए। जैसे काफ़ी जगह होती हैं जहाँ पे इंजरी प्रोन एरिया होता है, ठीक है, मतलब जहाँ पे नॉर्मल है थोड़ा बहुत एक्सीडेंट होना, कई रिस्की काम भी होते हैं, तो वैसा कुछ नहीं होना चाहिए। नॉर्मली इंजरी का कोई स्कोप नहीं होना चाहिए, लेकिन उस केस में जिसमें केस आया उसमें इंजरी हुई होगी तो फिर वो मतलब negligence ही है, डे टू डे में नहीं हो रहा है। तो तीसरा, प्लेंटिफ को जो इंजरी हुई है वो उसके खुद के कंट्रीब्यूशन से नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि लिखा हुआ है कि यहाँ ब्लास्टिंग हो रही है और तुम वहाँ घुस जाओ और वो ब्लास्टिंग कर दें माइंस के अंदर और तुम फट जाओ और तुम बोलो तुम्हारी negligence थी, खुद की गलती नहीं होनी चाहिए। तो गाइस ये हो गया हमारा negligence में law of torts कंप्लीट। तो एज यूजुअल वीडियो के ख़त्म होने के बाद मैं बोलूँगा भाई यहाँ पे कोई वीडियो है तो देख लेना, बढ़िया सा वीडियो कोई आ जाएगा, प्लेलिस्ट भी आ जाएगी, यहाँ पे प्लेलिस्ट आ जाएगी टॉर्ट की, वो देख लेना। ये मेरा INSTAGRAM हैंडल है, YG Law is on INSTAGRAM now, जल्दी से जाके वहाँ पे सब्सक्राइब फॉलो जो भी होता है INSTAGRAM पे वो कर दो। वीडियो वीडियो वहाँ पे मीम वीम डालेंगे अपन, वहाँ पे पढ़ाई वढ़ाई नहीं करेंगे INSTAGRAM पे, वैसे भी कौन पढ़ाई करता है, तो वहाँ पे मैं अपने खुद के पर्सनल भी डालता हूँ वीडियो। और हज़ार अगर हो गए, अभी तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ कुछ है, अगर हज़ार सब्सक्राइबर हो गए INSTAGRAM पे तो मैं लाइव आऊँगा और फिर मैं रेगुलर लाइव आता रहूँगा, तो सारा लाइव का काम अपन वहाँ पे करेंगे। तो INSTAGRAM पे मुझे फॉलो कर लेना। और अपनी ऐप भी आ गई है भाई, ऐप पे नेटवेट का कोर्स है और भी मैं फ्यूचर में फ्री मटेरियल भी डालूंगा, तो ऐप डाउनलोड कर लेना। उन सब के लिंक्स आपको नीचे मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टाटा, सिया।